Hello guys, how are you? कैसे आप सब लोग? वीडियो के थंबनेल से पता लग ही गया होगा आज का जो वीडियो है हमारा स्टैटिस्टिक्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट तो छोटे छोटे चैप्टर के ऊपर है Correlation और Regression. छोटे छोटे तो नहीं कह सकते, इंपॉर्टेंट चैप्टर के ऊपर, ठीक है। जैसे कि Correlation, Correlation में हम लोग क्या करते हैं, relationship, relationship फाइंड आउट करते हैं टू variables का। Correlation क्या करता है, क्या करता है ये relationship फाइंड करता है टू variables के बीच में, ठीक है। अब देखिए Correlation बताता है relationship between two variables. अब variables क्या हो सकते हैं, मान लीजिए प्रोडक्ट की प्राइस और डिमांड में क्या relationship है, ठीक है। प्रोडक्ट के प्राइस और डिमांड में क्या relationship है, क्या पॉजिटिव relationship है या नेगेटिव relationship है, ठीक है। प्राइस और सप्लाई में क्या relationship है, पॉजिटिव relationship है या नेगेटिव relationship है, ठीक है। मान लीजिए टी और कॉफी दो प्रोडक्ट हैं, दो प्रोडक्ट हैं, मान लीजिए टी और कॉफी, ठीक है, उसमें क्या relationship है। अगर आपको पता है टी का प्राइस जो है, टी के प्राइस और कॉफी के डिमांड में, ठीक है, क्या relationship है, मतलब क्या है, दो variables में, दो प्रोडक्ट्स में आपस में क्या फाइंड आउट करता है, relationship, ठीक है। अब आपको पता है Correlation जो क्या है जीरो से एक के बीच में होता है, मतलब Correlation जो है पॉजिटिव जीरो से लेकर वन तक, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में होता है। Correlation क्या डिफाइन करता है, अब एक अगर हो गया तो पॉजिटिव Correlation है, ठीक है, परफेक्ट पॉजिटिव Correlation, परफेक्ट अगर माइनस वन है तो परफेक्ट नेगेटिव Correlation है। मतलब क्या है, जितना जितना पॉजिटिव बढ़ता जाएगा उतना ज़्यादा Correlation मतलब relationship है। मतलब मान लीजिए प्राइस और डिमांड में अगर आप देखना चाहते हैं, ठीक है, प्राइस और डिमांड में अगर आप लोग relationship देखना चाहते हैं, उसमें आंसर मान लीजिए आ गया कितना, माइनस वन आ गया, तो इसका मतलब क्या है, एक परफेक्ट नेगेटिव Correlation है कि अगर आप प्राइस अगर आप प्राइस बढ़ाते हो, प्राइस बढ़ाते हो तो डिमांड क्या होगा, इनवर्स relationship में जाएगा, इनवर्स स्टेज में जाएगा, ठीक है। तो मान लीजिए प्राइस और सप्लाई है कि प्राइस अगर बढ़ाओगे तो सप्लाई भी बढ़ जाएगी, मतलब क्या है, परफेक्ट पॉजिटिव Correlation है। परफेक्ट पॉजिटिव Correlation है किसके बीच में, प्राइस और सप्लाई के बीच में, ठीक है जी। अब आपको पता है इसमें कुल मिला के तीन कॉन्सेप्ट आते हैं Correlation में, तीन मेथड्स होते हैं जो Correlation को मेजर करने के होते हैं, ठीक है जी। पहला हमारा होता है कार्ल पियर्सन मेथड, कौन सा है, कार्ल पियर्सन, ठीक है जी। दूसरा क्या होता है, रैंक Correlation, ठीक है। तीसरा क्या होता है, कॉन्करेंट डेविएशन, ठीक है। Karl Pearson, rank correlation, rank correlation अगर आप मेनली जजेस, जहां पर दो जजेस हैं जिनकी क्या है डिफरेंट ओपिनियन है, ठीक है जी। एक जज कहता है कि मेरे हिसाब से ये रैंकिंग होनी चाहिए, एक जज कहता है मेरे हिसाब से ये रैंकिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो उन दोनों को, उन दोनों जजमेंट को सामने रखते हुए एक सिंगल सॉल्यूशन निकाला जाता है, एक सिंगल आंसर दिया जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, Correlation by rank correlation, ठीक है जी, by ranks, by number ranks, ठीक है जी। तीसरा होता है कॉन्करेंट डेविएशन, तीसरा क्या है, कॉन्करेंट डेविएशन, ठीक है जी। अब उसके बाद दूसरा हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्या आता है, Regression analysis. Regression analysis, अब आप डिमांड फोरकास्टिंग में जब आप पढ़ोगे, इकोनॉमिक्स में डिमांड फोरकास्टिंग में पढ़ोगे तो आपको देखने को मिलेगा जो डिमांड मेथड, एक Regression analysis क्या है, एक one of the most important, one of the most important method है फॉर फोरकास्टिंग द डिमांड, ठीक है। जो Regression analysis है, regression analysis is one of the most important method for for forecasting the demand, ठीक है जी। डिमांड फोरकास्ट करने का एक इंपॉर्टेंट मेथड है क्या, Regression analysis. अब ये कैसे, Regression analysis में क्या है, आपको मान लीजिए दो प्रोडक्ट दिए हुए हैं, प्रोडक्ट एक्स और प्रोडक्ट वाई दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या होगा वहां पर, या फिर मान लीजिए दो वेरिएबल, एक प्राइस दिया हुआ है, प्राइस की प्रोडक्ट की डिमांड दी हुई है, ठीक है। दो वेरिएबल्स आपके पास हैं, उन दो के बेस पर आप लोग क्या करोगे, एक प्रेडिक्ट करोगे, प्रेडिक्ट करोगे कि भाई इस साल में फ्यूचर में इसकी डिमांड ये हो सकती है, ठीक है, प्रेडिक्टेड प्रॉफिट ये हो सकता है, ठीक है, प्रेडिक्टेड सप्लाई, प्रेडिक्टेड आउटपुट, ठीक है, मतलब क्या है, फ्यूचर प्रेडिक्शन करोगे आप on the basis of data given, ठीक है। Regression analysis में हम लोग क्या करते हैं, टू Regression इक्वेशन को यूज करते हुए, regression equation X on Y, Y on X, उसके बेस पर हम लोग क्या करते हैं, टू Regression इक्वेशंस के बेस पर हम लोग क्या है, डिमांड फोरकास्टिंग करते हैं, ठीक है। बताते हैं इंफॉर्मेशन को, डेटा को यूज करते हुए कि क्या प्राइस होगा, क्या डिमांड होगी, ठीक है बच्चों। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks a lot.